वालकूम अगेंग गूड मॉर्निंग विट सभी आपको खुश्याम देद केती है एक बार फिर और आज हम अपने खुबसूरत से सेग्मेंट में बात करेंगे हेल्थ एंड फिटनेस की ठीक है जी और इसके अंदर बहुत कुछ आ जाएगा क्योंकि हम लोगों का एक बहुत तो मैं कहूंगे हम लोग भूल गए है कि एक्सरसाइज क्या है और एक्सरसाइज का कॉंसेप्ट इतना ड्राउना कर दी है जैसे समझने कि पता नहीं एक्सरसाइज छोड़ो यार कौन करें लेकिन यकीन करें जब आपको प्रॉब्लम होती है यह यह शोल्डर पेन या पर मजबूरी है और वो कहते हैं आपके मसल्स जो है वो जाम हो गये हैं यह फिर आपको फिजर थरपी करने पड़ते हैं चाहिए कोई बी आपके और गिनों कोई बी आपका बाजू भी हो सकता है अक्सर नहीं आपाजू में दर्ट हो गया भी हो गया वो गया कुछ बहुत हम करेंगे ऐसी कौन सी हलकी पुलकी एक्सराइज जो हम डेली करें यह नहीं कि आपने बस एक घंटा पसीने पसीने हो गया और आपका बीपी डाउन हो रहा है या हाई हो रहा है वाटेवर ऐसा कुछ नहीं करना रेगुलर अगर आप अपने आपको 10 मिंट देते हैं टू म फिटनेस की आपकी हेल्थ की और हेल्थ के साथ फिटनेस विट ब्यूटी हो तो कितना अच्छा है तो आप खुबसूरत फिर नजर आएंगे और फिट फार्ट नजर आएंगे फिट के फार्ट पता नहीं कहा है हमारी हारत मोटा पतला हम लोग कुछ कहते तो मैंने का अच्छा है अच्छा आपका जो इंट्रो है मुझे बहुत हमेशा अट्रैक करता है बहुत अच्छा बोलती है बहुत खुबसूरत नाम है उनका और बहुत ही नॉलीजिबल है Yes मुस्तिफपा अनीस साँ अकीम मुस्तिफा अनीस साबiliyor करें मुस्तिफ़ए अनीस साब असलाम अलेकियों वालेकियों अल्ला के हैं अनम जी्मिरी हर बात को बहुत ज्यादा इपइशेट करतें इतना एपष्ईट ना क्या करें असलब में आप की कॉल्टिए है कि आप कहते हैं कि क्या है पढ़कें यहां विखार मिच लगता है कि आप बहुत जाब काहते हैं हाँ, आप ऐप कहते हैं तो यहां पर साध्या इक्राम फिटनिस ट्रेनर और योगा ट्रेनर एंड शेफ यहां पर मौझूद है क्काना पीना भी तो पहुत जरूरी है उसके बारे में भी थो नॉलिज देना है तो यहां पर यहां है साध्या इक्राम असलाम अलेकूँ वालीकुमेस्सलाम आपकों पुआ श्लाम वालीकूं कैसे आप? मैं ठीक हूं, आप कैसी है? वाज किलास है, बारभी डॉल बात करी, है लोग है वेरी लोगी, इतना चार्ज जी हो था मेने का, मुस्तवा मेरी बात से, नहीं आपकी आवाज महुत प्यारी है, मेरी नहीं पटी पटी आवाज, Allah माफ करे, मुस्तवा भाई आपके आवाज अब अच्छी हो जाती है, कैसी आपके आवाज में एक रिधम है, रिधम है, रिधम है, अब इस सुर लगाऊंगी, मैं इतना होती है, आपके अपने नहीं जाना है, मैं लोग क्यों, आज हमारी जब सिंगिंग का प्रगैम होगा न, आपके पढ़ी मेरी तरह जौकर शौक रखती है, मुसी की की न, तो र रिधम होगे, आपको जौक करूंगी, इज आपको जौकर करूँग ऐगे, आछछेजी बात हो रही है, हम लोग फिटनेस की बात करेंगे, हल्का पुल का अंदाज है, मेरी फैमिली है, मुस्तफा बाहीर आनिया, आपका साधेहीं, मेरी फैमिली है, और हम लोग यह जो पा यह पर बैठते हैं और आप लोगों से बात करते हैं और आपको आवेर्नेस देते हैं आपसे पहले यह बिताईए सबसे पहले यह बिकाज्य आर सीनियर एक्सरसाइज को हमने अब मैंने देखा डिफरेंट कंट्री में बहुत अबलाइज किया चाहता है हम लोग क्यों नहीं अब लोग क्यों कि आप लोग बहुत शौक है ने बाहर मुल्क जाने का लोगों को तो मैं उस तरफ जरह सा लाके पर आपके पास जाती हूं आपा बहुत अच्छा ब्रीफ करेंगी बाहर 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 लोग जो आउट आफ कंट्री के लोग हैं जो गोरे जैने आप चाइन आपके बात को आगे बढ़ाते वे एक बात कहूंगी पिर कहूंगी कि आपका इंट्रो मुझे बहुत अट्रेक करता है उसकी बात ही है कि आपने परग्राम के शुरू में ही कहा कि एक्सेसाइज को इत्ता खौफनाग बना दिया हम लोगों नहीं हुआ यह है कि करेंगे तो वहां पर एक्सेस कर सकते हैं और जिम मेंस पैसे पैसे का फुखदान है हर आदमी को आजकल पैसे की बहुत ज्यादा कमी है महंगाई ने इतना कमर तोड़ दिया कि खाने पीने की अश्या के लावा आदमी की दूसरी तरफ नज़र ही नहीं जाती लेकिन सेहत बहराल अल्ला की बहतरीन नेमत वह से एक नेमत है सेहत नहीं तो कुछ भी नहीं है जिम का तसवर आते ही ये तसवर आता है कि जी पैसे देंगे तो जिम में जाएंगे अब मैं कहती हूं कि ये तसवर हमारे यहां क्यूं आया अब मैं बात शुरू करती हूं यॉरप से हमने तो यह सुना था यह पर लोट शेडिंगी नही का हमने तो सुना था यहाँ पर लोट सिह Лाइट होोति दो थो तो हमारे पाकिस्तान से लचा है अव्म हारे पाकिस्तान प्रश्गत हैं पर-गे मैं पहुंची है और अहँ से शुचा हैं और सुबह पांच बजे जिन्दगी का आगाज हो जाता है या लगा जब नेमते बांट रहे होता है वो सोलर पर चल रहे हैं वो अल्ला की दीवी जो रोशनी है उसकों वो इस्तेमाल करते हैं और जब अंधेरा हो जाता है तो वो अपने लाइटे गूल कर देते हैं इसलि हमारे हां की ओरत सुबह उठने के बजाए अक्सर जो बहुत अपर कराने हैं तो उनके तो बच्चों को भी उनकी मास यहीं भेशती है लेकिन देखिया अल्ला ने जब आलाद दिये वो इसलिए दिये के मा है तो जहां है तो मा अपने बच्चे को टाइम देती है सुबह उ जाए मगर हमारे हां की जो मासीों की फरावानी है इस वजह से हमारे यहां की औरफ डल हो गेई उसने काम करना चोड़ दिया हमारे हां दुपेरों को उठने का रुजान हो गया जो अल्ला ने हमें टाइम दिया है सुबह इस वक्त जो विटामीं डी है कुदूरत के तरफ स टाइम ही बदल दिया इट मिन्स आप अपनी सेहत को खोते जा रहे हैं तो जब आप बारा एक बज़े उठेंगे तो उस वक्त घड़ी पे नजर पड़ते हैं अब किचिन में जाके जड़ी जड़ी ये करेंगे उससे खाना बनेगा नहीं उससे पहले बच्चों के आने का ट सब चल रहा है किसी चीज़ का भी टाइम नहीं है अब सिहते चुके खराब हो रही है तो उनको जिम जोईन करना जब अपने घर को मैनेची नहीं कर रही है तो पिर जिम जाना पड़ता है अब कुछ लोगों का ये भी कॉंसिप्ट है कि जैसे अभी मैं इनके बताएंगी बेतर ज्यदा सादे एकराम साहबा है अफकोर्स फिटनर्स ट्रेइनर है कि ये अकसर मैंने देखा है जिस तरह आपा ने का कि खवतीन से मास्यों से जब काम लिया जाता है एक याद रखना हम जब बाहर मुलक मारे मर्द भी जाते हैं तो अपना काम खुद करते हैं हम यहा मिल के काम करवारी होती हूँ मैं कोई भी जिस दिन हम यह महसूस करें हो कल भी एक स्लैबिटी ने कहा था कि काम में कभी शर्म नहीं महसूस करना जो काम मिले वो करो जरूर तो यह बड़े इंडिया के बड़े फिल्म स्टार ने अपनी सकसेस के बारे में बताया यह फिल्म ताइम से पहले जाके पहुंचते तो तमाम मां के जितने वरकर उनके साथ टाइम स्पेंट करते थे उनकी काम्याबी का राज देखें जरा और हम लोग जब जराज़ा हमारी अप्रोच और पैसा बढ़ते हैं तो सबसे पहले हम गरीब लोगों को जिनको हम कुछ नहीं समझत हमारे ख़ते जिनके साथ हमारे टाएम उनको सबसे पहले धृत कारते यानि उनको एगनौर करते हैं और दर म İंके बेटना पसंद नहीं करते हैं ये सबसे पहली मिस्टेक है जिसने का कि आंकों वाले जो होते न, जब आंकें नहीं होती तो हम डंडी पकड़के चलते हैं लेकि जैसे हमारी आंके आती हम सबसे पर इस डंडी कुछ ओरते हैं, जो हमारा सहारा बनी थी, बिल्कोल उसी तरह हमारी एक नेचर है, कि हम लोग जब ये सारा एक्तदार चीज करती है और फिसनेस के लिए गारी निकाले आप हैं मुझे नहीं लगार और जब फिटनेस छोड़ती है चाहिए अच्छी भात नहीं जा कि अब को ट्रेंन कर लो ईसके बाद आप pénर पिक्रती जा आपकिज थी अबेदा कि अअफ़ी की जैसे कि आपने कहा कि बाहर के मुलकों में देखें तो वहां अर्ली मॉर्निंग सब लोग उठ जाता है मतलब कि वहां कारबार सुबा शुरू हो जाता है बिल्कुल सही बात कहीं आप नहीं के वाइटमिन डी का वो अर्ली मॉर्निंग उठ जाते हैं तो अगर अर्ली मॉर्निंग उठ जाते हैं तो आप देखें पूरा दिन बहुत लंबा हो जाता है और हर काम आप अपने टाइम पर असानी से कर सकते हैं अर्ट का मारे ने कर तो एक अलग हिसाब किताब है कि बच्चों को स्कूल भेज के सोना है पिर दुपैर में भी सोना है और बस पता नहीं कौन से काम करती हैं जाती है कि को को किंग के लिए गाप किचन में जाने तो मुझे लगता है एक हंटा बहुत अगर अगर आपको प है घर में पिसा हुआ है तो आपको सिफ एग घंटा कुकिंग करने में लगता है तो क्यों हम अपना मीट एम अपना क्यों नहीं निकालते है फिर आप कंप्लेइन करते हैं कि मुझे स्रवाइकल पेन हो रहा है मुरे जैसे आपने कहा कि जोडों में दर्ध है या एक कॉल है या साधिया है इसलिए मिक्स हो रहा है सपका नाम मैं सभी हूँ अच्छा जी क्या पूछने है गुडिया आपने नहीं पूछने करना था कि आमने जब चुबह उत्के है अट्य है मुझे रामी आपको से कोसंव करना था बात कीजिए आपको सवाल कीजिए क्या कहना चाह फर्माईए जी मुझे तुक्सा तर्टी जब हम चाई से नुक्सान होते हैं अच्छा बहुत शुक्र आपने कॉल किया अच्छा आवारस भी अपकी ड्रॉप हो रही है आपके कहना चाहेंगे अब यह इन्होंने चाय का सवाल किया चाय का ना फायदा है ना नुक्सान है बल लेकिन यह हमें आदत पढ़ गई है हम लोग हैबिच्वल हो गए अगर हम चाय ना पिए तो लोगों की आँख ने खुलती सुबह का आगास हो गया वो यह नहीं समझते लोग एक कप चाय पीकर ही अपने आपको इनरजैटिक महसूस करते हैं अगर चाय ना पिए तो आदत आदत चो है वो हमें पढ़ गई है लेकिन अब चूंके आदत पढ़ गई है तो आप इसको पीजे कोई बात नहीं अगर आप इसको पीने से एक्टिव हो जाती है कोई नुखसाद नहीं है इसका आपने मुक्तसर किया अचा मैं जरा इनके बाद पर मुस्तफा के बाद चलती हूँ जरा डिटेल में बीच में कॉल आगी थी आचा जो आपने कहा कि हम लोगों को एक पता नहीं क्यों हम लोगों हुआ बनाया है और बहुत जाद अपने बोज़ समझ लेती हैं और सुबह मैंने देखा बच्चों को बेजने के बाद अक्सर खावतीन अकर मैं यह समझती हूँ सद्या आप शायद में भी अगर हमारे पस कोई करने का काम होगा ना तो हम सबसे पहले स्कूल बेजने के बाद उस काम की तरफ तबज़ देंगे जब हमारे पस करने को कुछ नहीं अलो असलाम लेकों अलो है मेरी जान निकाल ली बेन क्या करी हो हाराम सिर शजाद भाई सबसे कर वोल्ड कीजिए है लो जी कौन है मेरी साथ यह इरभाद करी जादी है हूँ मैं ठीक हूँ इरभ मेरी शजादी कैसे हो आप ठीक हूँ जी अलादा शुकर है और मैं रानी आंटी से आज दो तीन सवालाग करूंगी रानी आंटी पिछले हक्ते जब आएंटी आपके शो पे इन्हों ने बताया था मेंदी के पतों को बालों में लगाने का तरीका इसको पूछना है रानी आंटी से की ये पलीज बताये के उसको कितने गहंटे लगाना है बालों में और इसके बास शैंपू करना है पानी जबॉश करना है और दूसरा जो बलैक नकद हो जाते हैं हाथ पेरों के जॉइंट जाइच्ट जो बलैक होते हैं उसके लिए बालों के लिए बेहतरीन कंडिशनर के तौर पर आप मेंदी के पत्ते इस्तिमाल कर सकती हैं मेंदी के पत्ते ताजा लेकर यह नहीं पंसारी से लेकर उसी हालत में पत्तों के लेकर उसको पीस कर आप लगाएंगी तो ये आपके बालों को ना सिर्फ ये के कंडिशनिंग देगा शाइनिंग देगा बालों को नई जिन्दगी देगा और बालों के अंदर बहुत फ्रेशनेस आना शुरू हो जाएगी obviously आपको शैंपू करना होगा क्योंकि शैंपू करने के बाद ही ये मेंदी के पत्ते आपके बालों से निकल जाएंगे और कोशिश कीजेगा कि जब आप बाल धो रही होंगी वाश कर रही होंगी तो रिंस के दौरान कोई ब्रॉश या कंगा अपने पास सकेगा ताके मोटे मोटे पत्ते मही निकल जाएं और बिलकुल ऐसे ही होगा और जहां तक आपने बात की के आपके डाक सरकल है डाक सरकल के लिए मैं आपको होम रेमीडी भी बताती हूँ वरना हमारी फ्रेकल क्रीम इस्तेमाल कर लीजे बहुत ही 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 बहु कैसे मैनेज और मिंटेन कर सकते हैं वो इंपोर्टेंट है देखें सभी जो हमारी फिटनेस है यह जो मेरी हैल्थ है वो 90% हमारे हाथ में हैं जो के हम डॉक्टर के हाथ में दे देते हैं तो 90% हमारे ही हाथ में हैं तो मैंने आप से कहा कि मी टाइम भी होना चाहिए ठीक है पर फिर भी नहीं हो पाता है। लोग मशीने खरीद लेते हैं ट्रैडमिल लेते हैं। छुद लेते हैं। लेते हैं। लेते हैं। विए लेते हैं। भी नहीं होता है। जालि लट्के हो तो घुन सुरू होता है घुटुके जांस केसे करनी है किसी स्पीड पर कुनिंग करनी है कुल दोन कुछ भी नहीं पकता हूं लुटिंड थो होते है तो सहर गैदरिंग हो जाती सही देखagnụ आपो कि बोठी हैं और गुषिया कि और शाड़ी न जाते हैं। वह बहुत सारे और टे में वहारो हैं। चुटी बड़ी साब एस लिए उतार बहुते हैं। वह उप टो उनका आप उनसे बाते हैं।S स्ट्रेस भी श्याईं कुरम योगा उल Settings अगन सा म Wenya G इडिया करते हैं और इसमने जबर्दैने करते है में चीज तो उस वह इतनीλέth infect कर assassination है कि आपका पोरा दिन भर का स्ट्रेस है वह बिलकुल गॉल राउन हो जाते बिलकुल खतम हो जाते है योगा बेस्ट टेपर डिप्राइशन अधि इसके लिए बेस्ट एकसाइस हैं इसके अधर के हम कपाल पाटी की कहते हैं वो करते हैं ब्रीधिंघ भाडी में अल्टरने नैजल ब्रीधिंग थे इस तरह की ब्रीधिंग से आपका इंसाइटी लेव्ल बिल्कुल खतम हो जाता है रो के योगा में किया होता है कि आपकी बॉडी के ऎलाइमेंट पुर सही करता है जैसे बहुत से लोग.. गाडी की अलाइमेंट तो सुनी ती यह भी अलाइमेंट भूत भी है शुकर यह तो नहीं कहसा देने हैं आपको खोल कभी बनाया जाता है इसे ही होता है जैसे गाडी की चारप्वी एक टायर की अलाइमेंट भी ही तरहना है सम्टीम ऐसा है कि हमुरण स्टैंडिंग से हैं यह ऊदू है за लिग सक्वागी कर दो नहीं होते हैं तो यह नहीं कहा हैं अजो नहीं कि उस पषेंगे का उसे करें अजिए आप जुक के मुबाइल है ये कंप्यूटर जुक के ज्यादा यूज कर रहे हैं तो आपकी यहां पीन आना शिरू हो जाता है इस सारी चीजे हैं जो बॉडी अलाइमेंट को योगा में सही किया जाता है कि आप सबसे पहले अपना बॉडी बॉडी पॉस्चिर जो हो बहुत अच्छा रहे हैं बिल्कु स्ट्वेट बैटे हैं बिल्कु स्ट्वेट देखें छोल्डर्स आपके रुपी नहां हो आपके बॉडी करने से पिर आपका हम बनना शुरू हो जाता है यहां पर डेली करने से जैसे कंप्यूटर पर एक्सर लोग जो बैटे होते हैं वो भूल जाते हैं सब कुछ ना उनके लिए बैस जो वरकिक विमें से कि टाइम नहीं मिलता वो अपने ऑफिस में भी आदा घंटा ब कि उसमें जितने भी उनके वरकर्स हैं जो क्लाइंट है वो आदा घंटा जाके रैस करें मतलब आंख बंद करके बिल्कुल स्ट्रेट लेट जाओ बिल्कुल ब्रीधिंग करें तो सारा जो आपका स्ट्रेस काम का वो सारा खतम हो जाता है और दोबारा वो एक एक एनरजी क कर रही हूं इस वक्त आपकी जब आप थोड़ा सा सा सांस रोकने के बाद अगर दुबारा से सांस लेते हैं तो आपके लंक्स पर प्रिशर पड़ता आपके और जो है वो स्ट्रॉंग होते हैं जिस तरह एक बार आपने का कि यूरिन जब आपको इंफेक्शन या को आई तो आप थोड़ा रोक रोक के करेंगे ना तो वो भी एक मेडिकल टर्म में ज़रा बेनिफिट होता है आपके मसाना इसमें वोर्किंग होता है जैसे सांस का पिछले दिनों करोना आये तो लोग करें तो आपको पता चलेगा कि आपका जो लंक्स कितने स्ट्रॉंग है तो हम कि अब अखिंगे जो आप अप पर लुका हाज तास छोड़े तो ये ऑक्सराइस हम बाहर की एक्सराइस और औरगίν की एक्सराइस है ये बड़ा काउंचीयCont Lud of which हम चलते हैं हकी मुस्तफा के पस मुस्त्पा नीस साब पर और देखेंगे कि एक्सराइस के साथ हम जो हैं जो हमारे लिए बहुत अची हैं लेकिन हम इनकी एमियत नहीं जान पा रहे हैं बिलकुल भी नहीं यह नहीं कि आप इतना बड़ा प्याला जो भर की जौ दल्या नहीं आप टेली दो चमच भी आगर लेते हैं दूद में डालके और एक कप यह छुटी सी कटोरी भी लेते जी क्या कहते हैं जी कि नॉमली तॉर पर एक मिसाल है अल्ली टुबेट अल्ली टॉराइज अ तेरी खैरो आपको टॉपिक है तो उसी पर हम चलते हैं जी हमारे हां क्या है जी रात को जब देर से सोया जाता है तो यही एक बज़ा है टेंशन की डिप्रेशन की और मुस्ल् कि जब दुपेर में नैप नहीं लिया जाता है तो यह बेसिक बज़ा है सारे के सारे आपका अर्फटिक एमपेक्ट या मेदेक एमपेक्ट तीसी बात ही है कि जब रात को भरबतूर खाना खाया जाता है तो यह एक बेसिक बज़ा है जिससे आपका लिवर या आपका जो बोडी के मसल्स हैं वो खराब हो जाता है तो इसकी वज़ा ऐसे भाई सब लेकर नॉमल ही ताओर पर जब भी दवा देते हैं तो हम यह नहीं कहते हैं दवा खाओ हम कहते हैं बाई सबसे पहले घजा पर पर्रहेज फिर एकसाइज और सबसे आखर में डवा काम करेंगी लेकिन हमारे हम यह क्या कांसेप्ट है पहले दवा क्षाओ एकसाइज बाद में देगे हैं तो आपकी जो आपका जो लिवर है यह स्टमट है उसकी वज़एसे वह होना शुरू हो जाए अब एक आज के लिए बहुत कमन प्रॉब्लम हो है टेंशन डिप्रेशन या नीद का ना आना इसका बिसिक जो इलाज वो क्या है सुबह फजर के बाद उठ जाए जाए और दस से पंद्रा मिनट वॉक करें और जो भी आसपास आपके दरख्त हो उसके सुंगे फेक दें इस तरीके से दो चार दिन करने की बज़ए से आप देखेंगे कि जो लोग सालों से डवाईया खा रहे हैं नीन की डेप्रेशन की एंजाइटी की अल्लह की हुक्म से इंशालला ताला उसका ये प्रॉब्लम उसे हल हो जाए दूसरा जिन लोगों को प्र पहर को खाने के बाद अगर कुछ देर नेप ले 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 जाएगा तो कभी भी आपके स्टमक के ओपर आपकी आंतों के ओपर कोई भी इंफ्रेक्शन है या मेदे में तेजाबी और जला नहीं सब खतम हो जाएगा तीसी बात है कि आजकल जो बिसी मसला क्या है असल में हम ल पर देखे जाए तो यहाँ वहाँ पेन हो जाता है वेट बढ़ जाता है तो इसके बेसिक इलाच क्या है बहिं रात को खाने के बाद कम से कम 10 से 15 मिनिट वाक कर ले तो यह एक ऐसा बेसिक मामला जिससे जिसम में जितने भी फाल्तु फैट्स इने सब बनना ही खतम हो जाए है और दूसरी बात है कि नाट वाली वज़िग सब मामले उस ताह से करें अंचा यह दू काम करें और तीसरा इसके बार अगर एँ लौं खाली है हाँ हाँ मैंने काश है उसके जाए दे लिया जाए ऋसके लिए अगर वा कह बार आए Bennett तो इसके आँ अशुद लिया जाए- तो पूछ प्रेंदे छूभी पाषब लेना है दूसरे ले नाक सांस प्र L09 plan ने न कालना है यह सभी पड़े निया निकालना है जाह थे छिए जब Wonderful practice पर प्रॉब्लम होता है शोल्डर पेन का सावाइकल पेन का यह जिन लोगों के नॉर्मल महरे कमजूर हो गया है यह इन दो चीज़ों पर काम कर लें अल्ला के होकुम से बहुत बहुत जल्डी यह मसला उनकाल हो जाएगा अब आ जाते हैं गहजा के ओपर देखें सुबा का चै 앞에 और नाष्टा हमारे हां किया ही नहीं जाता डेखें सुबा का नाष्टा बेश है सअगर वो सुबा का नाष्टा बेस आपकी स्ट्रॉंग होगी तो सारा दिन आपका बहत्री غुजरेगा तो सुबा का जो बहत्री मामल है वो बाल ले जिसको आप जौका दलिया लिक चिल्का उतारें, खजूर की गुर्टी निकालें और इसी पानी में इसका शेक बनाके पी लें. तो इससे क्या होगा? इसके तीन फाइदे होगी. सबसे पहला आजकल हर बंदे के जिगर भी करमी है. चुँके हर बंदा टेंशन में है, डिप्रेशन में है, सोचों में है, बहंगा यतनी हो गई है कि इसकी वज़ाए से वो क्या करे? जब ये मामलात होते हैं तो खुद्बाखुदी उसका लिवर, उसका मेदा अफसर हो जाता है. तो इन्शालला ताला इससे उसका मेदा बेतरी जाएगा. तीसी बात ये है कि जब नया खुद्बाखुदी आपकी बाड़ी में आकर कोई कमी है, कैल्शिम, आईरेंड या मिन्बल्स की वो खुद्बाखुदी, खतम होना शूरू हो जाएगी. जब दूद्बाखुदी वो ये, एक चटनी है, लसन, अदरक, अनारदाना, पौदी ये चटनी बना लें और हर खाने के बाद या हर खाने के साथ उसको एक टेबल स्पून या रोटी के साथ खाएं, चुँकि आजकर जो एक बड़ा कॉमन प्रॉबलम है, वो है शूगर का. ठीक है. और शूगर जो नाम है, वो है टेंशन का, डिप्रेशन का और हाँ हाँ, वो तो वो मज़ी आपके प्रॉटल बना के रख लें और येकिन कर ये, मैं तो कहते हूं येकिन कर मुझे भूख लगी ना मैं रोटी के ओपर ये चटनी रखके खा लेते हैं, इतनी अच्छी लगती है ना, और बंदे का ना रज बनता है कि हार में ने कुछ द वो ये कहते हैं, जितना हलका लाइट खाना होगा, वो उतना ही आपको फायदा देगा, ये है, ये बात है, आच्छा जी हम लोगों ने भूल गए, ब्रेक नहीं लें हम लोगों ने, एक छोटी सी ब्रेक ले इजादत है, रानिया पा, उसके बाद आपा के पास हम आते हैं और मज़े मज़े की और information लेते हैं, तो यहाँ लेंगे जोटी जी ब्रेक और मिल्टे ब्रेक के बद गुद मॉर्निंग विट सभी के साथ। और बात करेंगे हम आपकी health and fitness की और हमाई साधिया एक्राम fitness trainer, herbalist, रानिया पा, एन हकी मुस्तफवाणी सब एक बार पिर आप सब को खुशामदीत कहती हैं, अपने morning show, good morning with सभी में, बात हम लो अपकी health exercise की कर रहे हैं और अक्सर, खवतीन, खुबसूरत तो दिखना चाती हैं लेकिन उसको manage नहीं कर पाते हैं, शुरू में में भी आप बहुत smart को अफ़र मेरेज या कुछ आपकी जब gradually उमर बढ़ती है तो आप लोग एकदम याद करते हैं और हम पहले कितने वैसे थे यह अब ऐसा हो गया, यह अब ऐसा नहीं हुआ, इसके पीछे आपने प्रोसीजर पैस आउट करना पड़ेगा, एक्जेम पास करना पड़ेगा ना, तो मैं सबसे पहले चलती हूँ, यह बताएं के साधिया हम ऐसा क्या करें के हम जो हम स्क्रीन पर जिन ड्रामा आटिस्ट को देखते हैं तो खवरतीन अट्रेक करती हैं, आप पताएं के हमारी एक्सराइस क्या होनी चाहिए? यह बतावते हैं, तो सब कुछ चोड़ देती हैं, तो फिर एकदम से पुट आन करना शुरू कर देती हैं, वेट अपना, वेट उनका बढ़ जाता है, वो यह नहीं कहती हैं, कि भाई हमारा स्लिपिंग और खराब हो गया, वक्त नहीं सो रहे हैं, हम जादा खा रहे हैं, सब कुछ चोड़ दिया हैं, वो कहते हैं, कि योगा चोड़ा ये एक्साइस फोड़ने से हम मोटे होगा हैं, और वाइस ऐसा कुछ भी नहीं है, आप अपनी हैबिट्स को बदल देते हैं, इसकी वज़े से आप मोटे होना शिरू हो जाते हैं, तो योगा की सबसे इथी ब का isa cafe aith बेट्टार्ण हें, राप इसे के बैठें, तो नहीं कीजिए, डिक ब्रीध इन्हेल, और ऐसे नहीं होना फॉड़ कहते हैं, मुदरा होते हैं, इसकी वाइसे करके बैठें, पहते हैं फ स्सक्रा जिस आपको वीस होने हैं जिस में इलाफ लाइंस ही के लाइट को हैं तो हमंटा। डिस लिखेएखा, शन्याफ के एगा हैं आपको वीस जोगा करें tastा ने लाइज दानें देड़ाद से लाइंस राइंस हॉवे कैसे डीवा आपके नेजिल एरिया को अगर आप इस तरह से प्रेस करते हैं तो आपका हम प्रहेकर प्रहें आजय सिरोगा, जो जुए प्राइघ, जुए हैocado наш भी पनिले, बन् Gateway कर्फा शूते हैं, वह था क्लम होथ टे क्लम को इस जंठ गशटर हुए है, है वह झाय को शुए्ट बिल्कुल जल्दी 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 बस बिल्कुल जो पॉइंट है ना यहां फे तोड़ा नीचे बिल्कुल यहां बिल्कुल आप अच्छा के साथ आप प्रेशर पॉइंट का अगर नोलेज मिलती रहना तो खावतीन को जैदा अवेरनेस हो कि यह मारे लिए कितनी आप अच्छा नीचे बिल्कुल भाई ना यहां पर आथ दूंप से करें आप इंगे यह ऑन जनके लाइन आप इसे प्रेश प्रेशर यहां जाते हैं और यहां पर रहे कि आप अप छॉट शुट छोट चोटूट चानी चारिश किए अप जसे आज चानी से आप लाई जा आप सिब मैं यू करूं कि आपको खुद बखुद फरक नजराना शुरू हो जाएगा कि मेरी आइबरो लिफ्ट होगी इस जरह यहां का आप यह करें इस यहां से आप यहां पकड़ें और यू करें आपने लोगों का जो पानी बहना शुरू हो जाता है उसमें यहां पर एक पॉइंट होता है यह बंद हो जाता है यह आसूं की नाली होती है तो हम अपने फेशल पर बहुत फोकस करते हैं कि इसके दर बहुत प्रेशर डालती हूं और अपना जो स्टाफ है उसको भी सिखाती हूं कि लोगों जो जिसका हम फेशल कर रहे हैं उसको नहीं मालू है लेकिन हमें मालू है कि उसको क्या फाइदा पहुंचेगा अचे यह बेसिकली वहीं बात आगी फिटनेस ट्रेइनिंग हम हेल्थ की बात कर रहे हैं यह ब्लट सर्कुलेशन चेहरे पर जो है वह एक्टिव होता है तो नसें वह वरकिंग करती है तो हमारे बोगों जो मस्ल्स आइट हो क्योंकि ब्लट सर्कुलेशन अमने वह सारी एक्सेसाइज सिर्फ जिसम नहीं हम लोगों क्या हो अंदर के औरगन की एक्सेसाइज यानि आप लंबे लंबे सांस लेके फिर आइससा सो छोड़ रहे हैं फिर योगा कर रहे हम यह तमाम चीज़े हमारी अंदर बाहर और हमारी ब्यूटी हर जगा अब देखें यह जो ज स्ट्रस बहुत अच्छ झाय जो हमें स्ट्रस्स आ वह खत्म हो जाता है हमें दूर को नहीं कोटी है ना पर 1940 हो बोगों को आप लोगों को एक्सिससाइज ндरना है यह नहीं। पहले तो knowledge ले लेज़े, प्लीज, आपके हाथों में, जिसना आपका पूरा body structure इस हाथों में, आपका पूरा body structure आपके पाओं के तल्वों में, जिस सारे pressure point है, यह आँखे, यह नाग, यह हड़िया, यह आपका नीचे कहसा, यह आपके, इस सारे, एक एक portion आपके जो है ना, करते है ना, तो यह calcium के लिए बहुत भितरी है, बाल भी से अच्छे होते है, बहुत बहुत अच्छा है, और मैं आपके एक चीज दिखाते हुए, सभी मैं लेकर आई थी, अच्छा कुछ लेकर आई है, ने मैं गिट नी लेती, ने, ने, मैं आई ने, बहुत सिंपल सा गि बालों में इस तरह से उपर नीचे आगे पिछे आगे पिछे तो आपने जो कहा कि हमाई जो बलड सर्कुलेशन रुख जाती है, तो आपके है अच्छा मसाज करें, यह सिंपल मसाज बिल्कुल इस पूरे बाल नीचे गिरा के ऐसे पूरा ज़रा के तो मुझे लग रह रह तो आपके सकते है पिछुष्ठे बाल है मनननने बाल झाल माइन तो आप ज़से है अपने करें जो जो एक जो तो आप जबने लेगा है तो निचैसे आप इस चुछा के और जैसे हमारे है गुदी की तरफ हाने पर एक चोटा शबड़ अगरा सा होता है जो कि शोल्डर और पीछ बैक मेरा जाती है कि एक आत देन पहले मैं सुबा सो कर रूठी तो मुझे लगा मुझे चक्कर आया अच्छा मुझे लगा फील वा मैंने का है यह क्या हुआ आप बिलीव करें मेरा बहुत बलीव है इस पर इस एक्सराइज पर अने यह रखा है और मैं बैठी रही और मैंने तू तीन मिनट ऐसे पकड़के अपने इस से दोने उगलियों से किया अच्छा इसके बाद मैंने करती हूं एक्सराइज लेली इसके बाद मैं अलहुदलिला पूल की इसी को तो आगे बढ़ाओं तो कभी भी ऐसा हो चक्कर है तो एकी दो आपने है और दोने आप आप से बाद करहा है कि जुए थू आप मैंने ईसके बाद मैंने आपर होगगे ऐसे का यहां पर घार्वी नाया पर होगगे अगली इसको फि страш बाद मासाज करना BENJAK यहां और अप इसको अबने है लेके बैसके के लिए अने करें करूँ आप भाल रिल्कुल रिल्कुल कर में कॉर्다면 कोई काम अहीं करना बस मैं हो और मैं ही हूं आपने बंदी आपने बन एक लिए धर पूरा प्यापट रिए बैके लन में कना। आपने इस तरह से तीन दफ़े ऐपने clockwise तीन दफ़ा anti clock आपने back किया एक तो एक्स ऐसे क्या ओता कि आपकी double chin तो बिलकुल होटम होटा मजाती है आती ही ने करी ही double chin, आपकी double chin बिलकुल खायब and straight and down पिर भी ब्लॉक वाइस अंडिक तक्रीबन आप तीन लाइसे राइट तीन दफा लेफ साइड आप एंड डाउन करें आप यकीन मानें इतना सुकून मिलता है आपकी जितनी सारी चोटी चोटी चीजे होती है चल लेटे जिए हम इग्नोर कर रहे होते हैं लिए थे पिर अपने niez तक्निक्स से इसे हैं मेजान अपने अपने सालून में की तमाम एक्सरसाइज इस वील्एंस को निपता होता हुँ यह सारी तेकनीह होती है है यह कोई परसुनाश के है जब यह तो से यह पर से कहाया है बैट के यह पनो से पता हो कि इसके फाय देखे हैं, आपके इड़ गेड़ चीजे होती हैं, आइल्स वगरा हैं, आपको थोड़ा सा बताना पड़ेगा कि इसका इसका इस्तमाल कहां पर कि आप जैसे में हमने का मसाज, आप उसको फिंगर पॉइंट से, अपने फिंगर टिप से कर सकते हैं, सिर्फ आपको कुछ कहना चाती है, जी मैं ये कहना चारी हूँ कि यकुम से तंबर से मैं अपने ब्यूटी सैलून में, रादीस ब्यूटी सैलून में, अप प्रोफेशनल कोर्सिस का आगास कर रही हैं, जिसमें फूल कोर्सिस भी हैं, और नमबर आप सब को पता ही है, मेरा 0334-3 226502 है, इस पर आप लोग मुझे से कॉंटेक्ट कर सकते हैं, और इसमें आपको गौर्मेंट का सर्टिटिकेट भी मिलेगा, अब मुस्तिफा आप क्या कहना चाहते हैं अपने नाजीन से, बर रोजाना एक चुटकी हल्दी, अगर पानी के साथ निकर लें, तो सुमा आप क्या मैसिज देंगी, यह आपका कैमरे सामा है, देखें भई, छोटा सा मैसिज है, सुबह जल्दी उठीए, और भरपूर सांस लेजे, जिन्दगी से भरपूर सांस लेजे, ताकि आपकी जिन्दगी भरपूर और खुशियों वाली हो जाए, सांस लेना सीख लिजा क्या बात है मेरी पहरी बन वाकी में, आप जब जाएं ना हॉस्पिटल और जो लोग ऑक्सीजन पे होते हैं, उनसे पूछें उस सांस के क्या है, यह तो मेरे रब ने फ्री में दी है, उसकी हम कदर उसको गंदा करें, उस हवा को गंदा करें, जो हमरे सांस दे रही है, ले मेरे जो हैं, बड़े यह कहूंगी कॉस्मेटिक्स दुनिया के बेताज बादशा, मुझाइद सब इस एविंट को कंड़क करें, और मेरी प्यारी बहन उसमा अस्टम जो हैं, वो डोरा कॉस्मेटिक्स की लाउंचिंग कर रही हैं, और यह बड़े एफट कर रही हैं, और पर जो हैं, बड़े बड़े स्लेबर्टीज आ रहे हैं, 13, 30 August को एक्सपो सेंटर में, स्याल कोट में, और फिल्म स्टार दीदार नादिया हुसैन, एम चोवान, और बहुत सारे स्लेबर्टीज, बहुत सारे आर्टिस, बहुत सारे टैलेंटिद रोग महां पर मिलेंगे, तो आप लोगों ने आना है, होने जा रही है, स्याल कोट में, एक्सपो, ब्यूटी एक्सपो, तो हमारे जो हैं, वो अर्ष मीडिया, पी बी आई को रिप्रेजेंट करते हैं, वो भी महां पर तश्रीफ लाएंगे, मिस्टर अर्ष यदली, तो लेट सी या लेंगे, बूर्णि विट सवी के साथ.